दोस्तों नमस्कार, आप सबका स्वागत है Dr Shanker VetVirtual Classes में। और आज हम लोग एक टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं जो अभी रिसेंट डिमांड है। अगर आप देखेंगे तो गांव में जो किसान हैं, गेहूं का naya bhusa आ गया है, वीट का wheat straw नया आ गया है, उसको खिला रहे हैं। और इसके चलते क्या समस्याएं आती हैं और किस तरह से समस्याएं आएंगी और किस तरह से उसको मैनेज किया जा सकता है, इस वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले मैं बता दूं, जो naya bhusa होता है वो रूमिनेंट्स में एक्चुअली Impaction करता है, Ruminal Impaction करता है, Abomasal Impaction करता है या ओमेजल Impaction करता है। और इसके पीछे रीज़न क्या है, जैसा कि आप जानते हैं कि जब नया naya bhusa आता है तो वो हार्ड होता है, उसका फाइबर की डिग्रेडेबिलिटी जो है या फाइबर की डाइजेस्टिबिलिटी जो है वो कम होती है। अगर आप देखें तो इसमें जो मेजर कॉज है वो प्रोटीन सप्लीमेंटेशन कम होना है। अगर wheat straw के कंपोजिशन की बात करें तो इसमें सेलुलोज, हेमीसेलुलोज और लिग्निन होता है। तो लिग्नोसेलुलोज जो होता है एक हाई फाइबर के तौर पे रहता है और लिग्निन बैरियर को अगर एंजाइमेटिक क्रॉस नहीं किया जाए तो सेलुलोज और हेमीसेलुलोज की डाइजेशन नहीं होता है। और भूसे में जो प्रोटीन है वो लगभग तीन परसेंट ही होता है। तो तीन परसेंट प्रोटीन का होना जो बहुत ही कम है। और दूसरा, इसमें जो सेलुलोज और हेमीसेलुलोज और लिग्निन है वो इनिशियल स्टेज में जब नया नया हार्वेस्ट होता है तो उस समय वो काफ़ी हार्ड होता है, उसके बैरियर को पार कर पाना, डाइजेस्टिव एंजाइम जो रूमिनल डाइजेशन है, जो रूमिनल माइक्रोफ्लोरा है, बैक्टीरिया हैं या प्रोटोजोआ हैं, उनसे जो एंजाइम रिलीज़ होता है वो प्रॉपरली उस पर एक्ट नहीं करता है और वो बल्क बनाता है और बल्क में जब जाता है तो वो Impaction करता है। तो प्रोटीन क्यों, मैं कह रहा था कि जब डाइजेशन का लेना देना है तो उसमें प्रोटीन का क्या रोल है। एक्चुअली जो बेसिक रिक्वायरमेंट है, अगर फाइबर डाइजेस्टिबिलिटी प्रॉपर हो उसके लिए रूमिनल माइक्रोफ्लोरा, जैसे मैं कह रहा था बैक्टीरिया या प्रोटोजोआ, जो भी रुमन के गट, गट माइक्रोफ्लोरा हैं वो प्रोलिफरेट करने चाहिए और सफिशिएंट मात्रा में होने चाहिए। तो इसके लिए उनको खुद के लिए, अपने लिए सिंथेसिस करने के लिए, अपने प्रोलिफरेशन के लिए प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है। तो अगर चारे में किसी भी तरह से प्रोटीन कम है या आप सिर्फ सूखा भूसा खिला रहे हैं तो उसमें तीन ही परसेंट प्रोटीन है, जबकि रिक्वायरमेंट जो है नाइन परसेंट प्रोटीन की होती है, जिससे कि माइक्रोफ्लोरा नॉर्मल रह पाए।
तो आप प्रोटीन कंटेंट कम देते हैं और ये जो नए हार्वेस्ट होके भूसा आता है, एकाएक जब एनिमल को देते हैं तो ओवर ईटिंग करते हैं, उसकी पैलेटेबिलिटी थोड़ी अच्छी होती है क्योंकि नया नया वो होता है और उसको सडन शिफ्ट फीड से होता है, तो जानवर ज़्यादा भी उसे खा लेता है और उसे पसंद ज़्यादा करता है। और अगर वाटर इंटेक उस समय कम हो जाता है तो फिर वो जाके बल्क बनाता है रुमेन में और फिर उसको इम्पैक्ट कर देता है। और इम्पैक्ट करने के बाद रुमेन में उसके बाद वो एकाएक Impaction के सिम्टम्स आने लगते हैं, एब्डोमिनल पेन होने लगता है, एनिमल बेचैन हो जाता है, फिर गोबर नहीं कर पाता है, कभी-कभी अफरा भी होता है अगर डाइजेस्टेबिलिटी नहीं रहती है तो। तो करना क्या है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हम लोगों को अगर फीडिंग करनी है तो साथ-साथ भूसे के साथ-साथ ग्रीन पाउडर्स भी ऐड कर दें। जैसे एक मेंजर में यहाँ पे भूसा है, दूसरे मेंजर में हमने देखा है कि वहाँ पे ग्रीन पाउडर डला हुआ है। तो ग्रीन्स अगर अवेलेबल है सफिशेंट अमाउंट में और या ग्रीन्स को भूसे के साथ मिक्स कर दिया जाता है तो वाटर कंटेंट ज़्यादा हो जाता है। तो वाटर कंटेंट ज़्यादा होने के बाद उसकी डाइजेस्टिबिलिटी ईजी हो जाती है। या आप अगर इंडिविजुअल फीडिंग करते हैं तो बेहतर ये है कि भूसा को रात में वाटर में सोक कर लें, तो हाइड्रेशन हाइड्रोलिसिस होती है, तो उसको वाटर में सोक कर लीजिए और अगले दिन उसको खिलाने के लिए ऑफ़र कीजिए। डायरेक्टली ड्राई भूसा को ऑफ़र नहीं करना चाहिए। या अवेलेबल वाटर है उसको सफिशिएंट अमाउंट में नियर बाई एनिमल का होना चाहिए और ताकि आराम से वाटर एक्सेसिबिलिटी रहे। तो वहाँ पे आप देखेंगे कि भूसे के नए भूसे आने के बाद भी Impaction नहीं होता है। कुछ मेडिसिन्स भी हैं जिनका इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर आपने naya bhusa शुरू किया है, सडनली शुरू किया है, तो मैं कह रहा था कि सडन ना करें, अगर आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है तो शुरू कर सकते हैं। और उसकी डाइजेस्टेबिलिटी में अगर प्रॉब्लम है तो दो तरह के सप्लीमेंट्स हैं रुमेन को डाइजेस्टेबिलिटी को या डिग्रेडेबिलिटी को बढ़ाने के लिए। एक तो प्रोबायोटिक कहा जाता है, प्रोबायोटिक, और दूसरा जो है वो उसे प्रीबायोटिक कहते हैं। प्रोबायोटिक और प्रीबायोटिक सुनने में और समझने में एक जैसा लगता है, लेकिन दोनों में डिफरेंस है। प्रोबायोटिक का सिंपल सा मीनिंग ये होता है कि वो बैक्टीरिया या वो प्रोटोजोआ या वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो डाइजेशन में या रुमिनल डाइजेशन में हेल्प करते हैं या गट माइक्रोफ्लोरा होते हैं, उनको डायरेक्टली एनिमल को खिला दिया जाए, उसे हम लोग प्रोबायोटिक कहते हैं। तो अगर आप, जैसे मैं कह रहा था कि प्रोटीन कंटेंट कम रहेगा तो रुमिनल माइक्रोफ्लोरा नहीं रहेगा, तो आप एड ऑन करेंगे तो रुमिनल माइक्रोफ्लोरा को, जैसे कि एस्ट हो गया या जो भी रुमिनल कंटेंट वाले माइक्रोफ्लोरा हैं उनको आप खिला सकते हैं, तो नंबर उनका बढ़ जाएगा और फिर डाइजेस्टिबिलिटी बढ़ जाएगी।
दूसरा एक बेहतर तरीका है, इसमें कई कॉम्प्लिकेशंस होते हैं प्रोबायोटिक के साथ, वो हीट का प्रॉब्लम आता है, पीएच का प्रॉब्लम आता है, क्योंकि वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है तो उसकी डेथ हो सकती है और वो प्रोलिफरेट नहीं करेगा तो फिर उसको हेल्पफुल नहीं होगा। तो कई कंडीशन होते हैं, इसको ओवरकम करने के लिए प्रीबायोटिक आया। प्रीबायोटिक एक तरह से कह लीजिए जो नॉर्मल बैक्टीरिया या प्रोटोजोआ या माइक्रोफ्लोरा हैं उनका फूड है, यानी कि आप डायरेक्टली गट माइक्रोफ्लोरा को नहीं डाल रहे हैं, रुमिनल माइक्रोफ्लोरा नहीं डाल रहे हैं, लेकिन जिस चीज़ पे रुमिनल माइक्रोफ्लोरा अटैक करते हैं, जो जो चीज़ रुमिनल माइक्रोफ्लोरा को रिक्वायर्ड है उसको आप खिला रहे हैं, तो रुमिनल प्रोलिफरेशन जो माइक्रोफ्लोरा का होगा वो प्रोलिफरेशन होगा और फिर वो एंजाइम रिलीज होगा और फिर डाइजेस्टिबिलिटी और डिग्रेडेबिलिटी जो है फाइबर की वो बढ़ जाएगी। तो मार्केट में कई तरह के प्रीबायोटिक हैं, इसमें कुछ इंजाइम्स भी आते हैं जो डायरेक्टली यूज़ किए जाते हैं, जैसे सेलुलेज इंजाइम हो गया, वन अल्फ़ा एमाइलेज हो गया, इसके भी इंग्रेडिएंट आते हैं। लेकिन कुछ मार्केट में अवेलेबल प्रिपरेशंस हैं तो बेसिक सबस्ट्रेट है माइक्रोफ्लोरा के लिए, उसके लिए प्रोडक्ट बनाते हैं और वो जो बेसिकली रिक्वायर्ड है एज ए प्रीबायोटिक उनका इस्तेमाल किया जाता है। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रख के आप नए भूसे से होने वाले Impaction को रोक भी सकते हैं और अगर हो गया है तो उसका इलाज भी कर सकते हैं। तो मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू, नमस्कार।